मित्रों को नमस्कार। वनवास में फिर राम जी का से भेंट होती है माँ शबरी की। शबरी की कहानी बड़ी रोमांचक है। घर से वो उपेक्षित हुई, गुरु ने भी अपने आश्रम में नहीं रखा क्योंकि वह अनुसूचित जाति की थी। गुरु के आश्रम के बाकी शिष्यों ने इसको पसंद नहीं किया, लेकिन शबरी स्वयं एकांतवास करती रही। और जब राम जी उनके पास गए तो राम जी को झूठे बेर खिलाए। राम जी को मीठे बेर खिलाने के लिए वो बेरों को चखती रही। लक्ष्मण जी क्रोधित होते रहे, लेकिन राम जी ने शबरी को नवधा भक्ति का प्यार दिया, नवधा भक्ति का सम्मान दिया। जो नवधा भक्ति रामायण की एक मानो सबसे श्रेष्ठ रचना मानी जाती है। अर्थात शबरी ने ही राम जी को सुग्रीव के भेंट करने का रास्ता बताया और उसी में राम जी से हनुमान जी की भेंट हुई। मित्रों, जिस शबरी ने राम को राम बनाया, जिस शबरी ने राम को मार्ग बताया, वह शबरी समाज के लोग आज भी हमारे नगरों में वंचित समाज के रूप में रहते हैं, स्लम्स में रहते हैं, कच्ची बस्तियों में रहते हैं, छोटे-छोटे गांव में। राम भक्त बनना है तो शबरी को प्यार करो, राम भक्त कहलाना है तो शबरी के हाथ के झूठे बैर खाने की तैयारी करो। यही हिंदू समाज के भविष्य की एकमेव गारंटी है। मित्रों, हमें राम जी के जीवन से ये संदेश लेना है। सबको नमस्कार, धन्यवाद।